नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 11 फरवरी 2024 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। तो देख सकते हैं शाम की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। कांग्रेस स्क्रीनिंग कमेटी ने शॉर्टलिस्ट किए विधानसभा उपचुनाव के लिए संभावित प्रत्याशी। हिमाचल प्रदेश में होने वाले छह विधानसभा उपचुनाव के लिए बुधवार को कांग्रेस की स्क्रीनिंग कमेटी ने दिल्ली में बैठक कर संभावित प्रत्याशियों के नाम शॉर्टलिस्ट किए। तेरह अप्रैल को लोकसभा प्रत्याशियों के साथ ही उपचुनाव के उम्मीदवारों के नामों की घोषणा हो सकती है। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की अध्यक्षता में तेरह अप्रैल को दिल्ली में केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक प्रस्तावित है। कुटलैहड़ से विवेक शर्मा, धर्मशाला से देवेंद्र जग्गी का नाम लगभग तय है। सुजानपुर सीट को लेकर अभी पेंच फंसा है। गगरेट, लाहौल स्पीति और बड़सर से दो से तीन संभावित प्रत्याशियों के नाम पैनल में है। लोकसभा चुनाव 2024 मनाली पहुँची भाजपा उम्मीदवार और अभिनेत्री कंगना रनौत, समर्थकों और फैंस की उमड़ी भीड़। अभिनेत्री एवं भाजपा प्रत्याशी कंगना रनौत मनाली पहुँच गई हैं। ठेठ कुल्लवी पट्टू को पहनकर कंगना माल रोड से पैदल चलते हुए मनुरंगशाला पहुँची। काले व सफेद डब्बे के डिजाइन वाला पट्टू और किन्नौरी टोपी पहनी पहनकर पहुँची कंगना के दीदार को माल रोड के दोनों ओर भारी भीड़ जुटी। कंगना ने हाथ हिलाकर सबका अभिवादन किया। हिमाचल चिट्टा तस्करों के खंगाले जा रही संपत्तियाँ और बैंक खाते लगातार बढ़ते जा रहे तस्करी के मामले। हिमाचल प्रदेश में बीते तीन वर्षों में चिट्टे के साथ 4,445 लोग गिरफ्तार किए गए हैं। प्रदेश में वर्ष 2023 में पंद्रह केस दर्ज हुए हैं। इसमें से 2136 पुरुष व उनासी महिलाओं को गिरफ्तार किया गया है। शहरों के साथ साथ अब चिट्टा तस्करों ने जनजातीय क्षेत्रों तक अपना जाल बिछा लिया है। हिमाचल विधानसभा अध्यक्ष के नोटिस का निर्दलियों ने दिया जवाब। विधानसभा अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया ने कहा है कि तीनों निर्दलीय विधायकों ने 22 मार्च को पहले विधानसभा सचिव को इस्तीफा सौंपा। स्कूली बच्चे भी जानेंगे कैसा है राष्ट्रपति निवास। हिमाचल के स्कूली छात्रों को अब स्कूली शिमला स्थित राष्ट्रपति निवास रिट्रीट जाने का मौका मिलेगा। प्रदेश के सभी स्कूलों को 31 दिसंबर से पहले राष्ट्रपति निवास का दौरा करवाने के निर्देश जारी किए गए हैं। सभी स्कूलों के मुखियाओं को छात्रों से ये विजिट करवाने के लिए कहा गया है। दरअसल शिक्षा मंत्री की ओर से सभी विभागों को पहले ही ऐसा करने के लिए कहा गया है। चुनावों से पहले हमीरपुर में बीजेपी को बड़ा झटका। हिमाचल प्रदेश के नदौन से न्यूज़ है। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू की नीतियों में आस्था जताते हुए वीरवार वीरवार को हमीरपुर नगर परिषद के अध्यक्ष मनोज मिन्हास ने पत्नी निशा मिन्हास व वार्ड नंबर दो से पार्षद राजकुमार के साथ कांग्रेस पार्टी का दामन थाम लिया। कांग्रेस के बिकाऊ विधायकों को भाजपा के टिकट देने से मनोज आहत है। मनोज व राजकुमार के कांग्रेस में शामिल होने से पार्टी को हमीरपुर में बड़ा झटका लगा है। मुख्यमंत्री ने मनोज मिन्हास, निशा मिन्हास व राजकुमार को सेरा रेस्ट हाउस में पटका पहनाकर कांग्रेस में शामिल करवाया।
तीन सौ पचास रुपये का रसोई गैस सिलेंडर एक हज़ार में क्यों? प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष और सांसद प्रतिभा सिंह ने कहा है कि प्रदेश के चार लोकसभा और छह विधानसभा उपचुनाव कांग्रेस के लिए महत्वपूर्ण है। यह चुनाव परिणाम प्रदेश की भावी राजनीति की दिशा और दशा तय करेंगे। प्रतिभा सिंह ने कहा कि कांग्रेस देश में लोकतंत्र की रक्षा की बहुत बड़ी लड़ाई लड़ रही है। देश भाजपा की तानाशाही और जन विरोधी नीतियों से परेशान है। जाँच एजेंसियों का दुरुपयोग कर भाजपा अपने विरोधियों को जेल में डाल रही है। देश से पहले, देश से हो रहे इस अन्याय में, अन्याय के खिलाफ कांग्रेस न्याय के लिए एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़ रही है। गांधी चौक पर भाजपा की हुंकार पहुँचे दिग्गज नेता। हमीरपुर से न्यूज़ भारतीय जनता पार्टी की हमीरपुर के गांधी चौक पर आयोजित हुई विशाल जनसभा में भाजपा के दिग्गज नेता फूलों की बारिश के बीच गांधी चौक पर पहुँचे। कार्यकर्ताओं तथा समर्थकों ने उनका जोरदार स्वागत किया। विशाल रैली के लिए गांधी चौक का विशेष तौर पर सजाया गया है तथा गांधी चौक का मनमोहक नज़ारा देखने लायक है। शिमला, यहाँ लंगर का खाना बना, बनाते दुकान के स्टोर में लगी आग, कामगार झुलसा। हिमाचल प्रदेश की शिमला से न्यूज़ तस्वीरें आप देख सकते हैं। राजधानी शिमला के उपनगर समरहिल में दुर्गा मंदिर में वीरवार को लंगर के लिए दुकान के स्टोर में खाना बनाते समय आग लग गई। आग लगने से क्षेत्र में जहाँ अफरा तफरी मच गई, वहीं इस दौरान खाना बना रहा एक कामगार भी आंशिक रूप से आग में झुलस गया। जानकारी के अनुसार जैसे ही आग लगने की सूचना अग्निशमन विभाग को मिली तो बालूगंज एवं शिमला माल रोड से अग्निशमन की गाड़ियाँ मौके पर पहुँची और आग पर काबू पाया गया। अगर आग पर समय रहते काबू नहीं पाया जाता तो पूरे समरहिल बाज़ार में आग लग सकती थी। सिरमौर टोकाखारा के जंगल में आबकारी विभाग की बड़ी कार्रवाई, हज़ारों लीटर लाहन सहित भट्टियाँ की नष्ट। तस्वीरें आप देख सकते हैं, सिरमौर से न्यूज़ है। हिमाचल प्रदेश के सिरमौर ज़िले के उपमंडल पांवटा साहिब के अंतर्गत टोका खारा के जंगल में राज्य कर एवं आबकारी विभाग की टीम ने बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया है। सहायक आयुक्त मनोज घारू के नेतृत्व वाली टीम ने कई किलोमीटर पैदल चलकर जंगल में अवैध रूप से चल रही शराब की भट्टियों सहित हज़ारों लीटर लाहन को मौके पर नष्ट कर दिया। जानकारी के अनुसार टीम ने टोका खारा वन क्षेत्र में तलाशी अभियान चलाया। घने जंगल में छह किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद टीम ने अलग अलग स्थानों पर करीब एक सोलह हज़ार लीटर लाहन का पता लगाया। इसके बाद टीम ने मौके पर ही लाइन लाहन और अवैध रूप से चल रही भट्टियों को नष्ट कर दिया। किस लिए अपना पद छोड़ रहे निर्दलीय इस्तीफे के बाद क्या करेंगे? डिप्टी सीएम मुकेश अग्निहोत्री के गृह विधानसभा क्षेत्र हरोली में गुरुवार को ब्लॉक कांग्रेस कमेटी द्वारा कार्यकर्ता सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस मौके पर डिप्टी सीएम एक बार फिर अपने पुराने रंग में दिखे और उन्होंने बीजेपी पर कई ताबड़तोड़ हमले भी किए। उन्होंने कहा कि जिन परिस्थितियों में हिमाचल प्रदेश में यह चुनाव हो रहा है, यह टेबल टर्न चुनाव है और पूरे का पूरा माहौल कांग्रेस के पक्ष में आ चुका है। बीजेपी को हिमाचल प्रदेश की चुनी हुई सरकार गिराने का प्रयास करने के लिए प्रदेश की जनता से माफ़ी मांगनी चाहिए।
बीजेपी में हो गया बड़ा धक्का, हमीरपुर के ही कार्यक्रम से धूमल ने की बनाई दूरी। हमीरपुर चुनाव चुनाव तो लोकसभा के व छह विधानसभा क्षेत्रों में होने जा रहे हैं, लेकिन हमीरपुर सियासत में सियासत केंद्र बन गया है। सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू का गृह जिला है। केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर का भी गृह जिला है, लेकिन कारण इससे भी हटकर यह है कि अनुराग के पिता पूर्व सीएम प्रेम कुमार धूमल धूमल भी इसी जिला से ताल्लुक रखते हैं। चुनाव में सबकी नज़रें उन पर टिकी हैं। धूमल फैक्टर हमीरपुर जिला में करेगा काम। धूमल फैक्टर कहीं और काम करे या न करे, हमीरपुर जिला में तो करेगा है, करेगा ही। इसलिए ही बीजेपी का पूरा फोकस हमीरपुर है। तो धूमल का नाम भुनाने का प्रयास है। वहीं सीएम सुक्खू इस चुनाव में इमोशनल कार्ड खेलने की जुगत में है। जन जन शताब्दी ट्रेन की चपेट में आया कांगड़ा का युवक, गई जान। उपमंडल अंब के तहत रेलवे स्टेशन चुरड़ू में जनशताब्दी की चपेट में आने से कांगड़ा के युवक की मौत हो गई। मृतक की पहचान पंकज कुमार इकतीस वर्षीय पुत्र राम कुमार निवासी डाकर अपर प्रागपुर तहसील देहरा जिला कांगड़ा के रूप में हुई है। रेलवे पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए क्षेत्रीय अस्पताल भेज दिया है। वहीं मामले की जांच शुरू कर दी है। वेदर अलर्ट, धूल भरी आंधी और ओलावृष्टि का ऑरेंज व येलो अलर्ट जारी। हिमाचल प्रदेश में 13 अप्रैल से एक बार फिर मौसम का मिजाज बिगड़ने वाला है। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के मुताबिक 13 से 15 अप्रैल तक प्रदेश भर में मौसम खराब रहेगा। इस दौरान प्रदेश के ऊंचाई वाले इलाकों में बर्फबारी जबकि कम ऊंचाई वाले इलाकों में बारिश का पूर्वानुमान है। तो दोस्तों, ये थी हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की सभी टॉप टेन ताज़ा खबरें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।